हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का balconyangelgarden में। दोस्तों ये देख रहे हैं गुलाब का पौधा और कितने अच्छे फूल आए हुए हैं। तो आज इसी टॉपिक पे मैं बात करने वाली हूँ कि बहुत किसी के ये कंप्लेन होते हैं कि गुलाब पे फूल नहीं आ रहे हैं। तो आज मेरा भी वही कंप्लेन है कि मेरे गुलाब में फूल नहीं आ रहे हैं। कुछ ऐसे पौधे हैं जिसमें कि बिल्कुल भी फूल नहीं आ रहे हैं और ग्रोथ भी अच्छी नहीं हो रही है उसकी। तो आज मैं उसी पौधे का ट्रीटमेंट करने वाली हूँ, तो सोची कि आप सभी के साथ भी शेयर करती हूँ। तो ये देखिए मेरा एक बटन रोज़ का प्लांट है जिसमें कि मैंने कुछ दिन पहले वर्मी कंपोस्ट डाले थे। तो इसमें कलियाँ तो बनी है पर एक साइड इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी है और एक साइड पौधे की ग्रोथ बिल्कुल भी नहीं हुई है। तो आज मैं इसमें इसका कुछ ट्रीटमेंट करूँगी कि ये क्यों नहीं इसमें फूल बन रहे हैं और क्यों इसकी पौधे की ग्रोथ सही नहीं है। तो मैं बताऊँगी आप सभी को कि ऐसा क्यों होता है गुलाब में। तो ये देख रहा है कि एक साइड तो कलियाँ बनी हुई हैं और एक साइड देखिए ग्रोथ बिल्कुल स्लो है। ग्रोथ तो है पर बिल्कुल स्लो ग्रोथ है। तो दोस्तों ये गुलाब में सबसे पहला काम होता है कि हमें टाइम टू टाइम गुड़ाई करनी पड़ती है। तो आज मैं इसकी गुड़ाई करूँगी सबसे पहले। ऐसे तो मैं हमेशा ही करती हूँ पर मैं इसकी गुड़ाई करूँगी क्योंकि मेरे पौधे काफ़ी हेल्दी हैं, इसमें ना तो कोई फंगस है, कुछ भी नहीं है। तो दोस्तों गुलाब में तीन चीज़ काफ़ी ज़रूरी होती है। एक तो इसमें कंपोस्ट, क्योंकि ये इसमें कंपोस्ट चाहिए हैवी, और इसे धूप चाहिए चार से पाँच घंटे की, और इसको वेल ड्रेन मिट्टी चाहिए। तो ये सारी चीज़ों का ध्यान अगर हम रखते हैं तो हमारे गुलाब काफ़ी अच्छे होते हैं। तो दोस्तों आप मेरे गमले की मिट्टी तो आप देख रहे हैं कि कितनी अच्छी मिट्टी है। तो सब देखने के बाद हमें यही समझ आ रहा है कि हमारे मिट्टी में इसके न्यूट्रिशन की कमी है। तो आज मैं अपने गुलाब को दूँगी, इसे मैं फास्फोरस, नाइट्रोजन और कैल्शियम सभी मिक्स करके आज मैं इसे देने वाली हूँ ताकि मेरे पौधे की ग्रोथ अच्छी हो। तो गुलाब में जहाँ की कैल्शियम और नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइज़र चाहिए, तो आज उसके लिए मैं क्या डालने वाली हूँ तो देखिए दोस्तों मैं इसका क्या ट्रीटमेंट करती हूँ और इसमें कौन सा कंपोस्ट मैं दे रही हूँ, क्योंकि इसमें कैल्शियम सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है और नाइट्रोजन, ये दो चीज़ हमें बहुत ही ज़्यादा हमें फ्लावरिंग के लिए और फिर पत्तियों के लिए हमें फास्फोरस भी चाहिए। तो इसका सभी ट्रीटमेंट जब तक इसे पूरी तरह से कंप्लीट पूरी तरह से इसे पोषक तत्व नहीं मिलेंगे तो ये कभी हमें फूल नहीं देंगे।
तो आज मैं घर में ही सभी चीज़ों का यूज़ करके और इसे इसमें देने वाली हूँ। तो ये देखिए ये क्या है, मैंने घर में सुखाए हुए अंडे छिलके, अंडे के छिलके रखे हुए हैं। तो ये वाले छिलके मेरे अभी सूखे नहीं हैं तो इसे मैं नहीं डालूँगी, बस आप सभी को दिखा रही हूँ कि आपके घर में अगर अंडे के छिलके हैं तो उसे धो के सुखा के, धूप में सुखा के उसे पीस के रख लीजिए, वो आपके गुलाब के लिए काफ़ी अच्छे हैं। इसमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम होती है, तो आपके गुलाब को कैल्शियम की काफ़ी ज़रूरत पड़ती है। और चाय की पत्ती, इसमें भी फास्फोरस होते हैं और नाइट्रोजन होते हैं, तो ये भी काफ़ी ज़रूरी होती है आपके गुलाब के लिए। ये दोनों चीज़ आप सुखा के रख लीजिए। तो ये मैंने देखिए कंपोस्ट बना के रखे हुए हैं, तो इसे ही मैं दो मुट्ठी अपने गमले में डालूँगी। तो आप चाहें तो उसे सुखा के भी और पाउडर बना के आप अपने पौधे में दे सकते हैं, पर मैं इसे कंपोस्ट बनाई थी तो मैं कंपोस्ट बना हुआ डाल रही हूँ। तो ये हमारे गुलाब को बहुत अच्छे पोषक तत्व देगा। और ऐसे आप गुलाब में साइट्रिक फूड वाले जो भी ये होते हैं, साइट्रिक फल होते हैं, जैसे कि नारंगी है, नींबू है, उसको भी आप पानी में भिगो के और उसका पानी भी डाल सकते हैं, विनेगर डाल सकते हैं, ये सारी चीज़ें भी आप यूज कर सकते हैं अपने गुलाब में। तो काफ़ी अच्छे इसमें फूल आएंगे गुलाब में। तो इसके बाद मैं ये तो डाल दी हूँ, इसके बाद मैं एक बहुत ही बढ़िया चीज़ आप सभी को बताने वाली हूँ, जिसमें कि नाइट्रोजन भरपूर मात्रा में होती है और हमारे गुलाब को वो एकदम से फूल लाने में हमारी काफ़ी हेल्प करेगा। गुलाब में वो फूल भर देगा बिल्कुल से, तो मेरे पौधे काफ़ी अच्छे हो जाएंगे। तो ये देखिए दोस्तों, ये है कॉफ़ी। इसमें नाइट्रोजन इतनी ज़्यादा होती है कि हमारे गुलाब के लिए काफ़ी अच्छा होता है। तो इसे मैं एक चम्मच गुलाब में स्प्रिंकल कर दूँगी। तो दोस्तों, हमारे गुलाब में नाइट्रोजन, फास्फोरस, कैल्शियम ये सभी चीज़ें अगर हमारी मिट्टी में नहीं रहेंगी तो गुलाब हमारी ग्रोथ नहीं करेंगी, फूल नहीं देंगे। तो इस तरह से हमारे मिट्टी में ये सारी चीज़ों को रहना बहुत ही ज़रूरी है। तो आप इस तरह से आप अपने पौधे को ये सारे कंपोस्ट दीजिए और उसके बाद देखिएगा कि आपके गुलाब काफ़ी अच्छे हो जाएंगे। तो इस तरह से मैंने इसमें कॉफ़ी डाल दिया है और उसके बाद जब जब मैं इसमें पानी डालूँगी तो इसका ये सारा पोषक तत्व ये गुलाब को मिलेगा और इसके पौधे काफ़ी हेल्दी हो जाएंगे और इसमें फूल भी आने शुरू हो जाएंगे।
तो दोस्तों, आप अपने गुलाब को प्याज और लहसुन के छिलके का पानी भी दे सकते हैं, उसमें भी काफ़ी मात्रा में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटासियम होता है, तो आप वो भी डाल सकते हैं अपने गुलाब में। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलूँगी नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।